Hello everyone, welcome to our channel Shweta Study Point. Friends, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज का हमारा topic है objective questions. आज के हमारे इस वीडियो में हम जेंडर एंड सोसाइटी से रिलेटेड कुछ objective questions के बारे में जानेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो में बताए जाने वाले क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, ये अक्सर समाजशास्त्र के Question Paper में पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को आप सभी पूरा देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। फ्रेंड्स, इससे पहले कि मैं वीडियो में आगे बढ़ूं, मैं आप सभी से यह रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिल सके। तो फ्रेंड्स, चलिए ज़्यादा देर न करते हुए बढ़ते हैं वीडियो की ओर और जानते हैं उन objective type questions के विषय में। हमारा पहला प्रश्न यह है कि राष्ट्रीय एकीकरण में बाधक तत्व कौन सा है? तो इसका उत्तर होगा संप्रदायवाद। हमारा अगला प्रश्न यह है कि पूर्व की इटालियन के नाम से किस भाषा को संबोधित किया जाता है? तो इसका उत्तर होगा तेलुगु भाषा को। हमारा अगला प्रश्न यह है कि कौन सी भाषा में संस्कृत शब्दों की बहुलता है? तो इसका उत्तर होगा गुजराती भाषा में। हमारा अगला प्रश्न यह है कि भाषाई सर्वेक्षणों के अनुसार भारत में कितनी बोलियां प्रचलित हैं? तो इसका उत्तर होगा 544। भारत में 544 बोलियां प्रचलित हैं। हमारा अगला प्रश्न यह है कि भारत में सबसे ज़्यादा लोगों द्वारा बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो इसका उत्तर होगा हिंदी। हमारा अगला प्रश्न यह है कि कोंकणी एवं हल्बी किस भाषा की बोलियां हैं? तो इसका उत्तर होगा मराठी। कोंकणी एवं हल्बी मराठी भाषा की बोलियां हैं। हमारा अगला प्रश्न यह है कि भारतीय संस्कृति की प्रमुख विशेषता क्या है? तो इसका उत्तर होगा विविधता में एकता। विविधता में पाई जाने वाली एकता ही भारतीय संस्कृति की प्रमुख विशेषता है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि क्षेत्रवाद की प्रबलता के कारण पूर्वोत्तर में कितने राज्यों का गठन किया गया? तो इसका उत्तर होगा चार राज्यों का। हमारा अगला प्रश्न यह है कि तेलंगाना राज्य भारत के किस राज्य को काटकर बनाया गया है? तो इसका उत्तर होगा आंध्र प्रदेश। हमारा अगला प्रश्न यह है कि 1956 में भारत के कौन से नए राज्य के गठन की घोषणा की गई? तो इसका उत्तर होगा आंध्र प्रदेश। हमारा अगला प्रश्न यह है कि क्षेत्रीयता में एक सांस्कृतिक समग्रता निहित होती है, यह किसने कहा है? तो इसका उत्तर होगा बोगार्ट्स। हमारा अगला प्रश्न यह है कि भारतीय प्रजाति लेखन के जनक कौन है? तो इसका उत्तर होगा एस सी राय। हमारा अगला प्रश्न यह है कि राजनीति की भाषा में जाति के प्रति निष्ठा ही जातिवाद है, यह कथन किसका है? तो इसका उत्तर होगा पणिक्कर का। हमारा अगला प्रश्न यह है कि दक्षिण भारत की कौन सी भाषा तमिल के उपशाखा के रूप में विकसित हुई? तो इसका उत्तर होगा मलयालम। हमारा अगला प्रश्न यह है कि किस विद्वान ने अपनी पुस्तक द स्टडी ऑफ मैन में पहचान की धारणाओं को विकसित किया? तो इसका उत्तर होगा लिंटन। हमारा अगला प्रश्न यह है कि भारतीय समाज की एकता और स्थिरता निर्भर करती है, अर्थात भारतीय समाज की एकता और स्थिरता किस पर निर्भर करती है? तो इसका उत्तर होगा धर्म एवं संस्कृति पर। हमारा अगला प्रश्न यह है कि किसकी मान्यता है कि लौकिकता धार्मिक सह अस्तित्ववाद है? तो इसका उत्तर होगा डॉक्टर राधाकृष्णन। डॉक्टर राधाकृष्णन की यह मान्यता है कि लौकिकता धार्मिक सह अस्तित्ववाद है। हमारा अगला प्रश्न यह है कि भारत के किस क्षेत्र की जनसंख्या में जनजातीय जनसंख्या का प्रतिशत सबसे अधिक है? तो इसका उत्तर होगा पूर्वोत्तर भारत। हमारा अगला प्रश्न यह है कि एक राष्ट्र के रूप में भारत की राजनीतिक संरचना को किस नाम से संबोधित किया जाता है? तो इसका उत्तर होगा संघीय संरचना। हमारा अगला प्रश्न यह है कि भारत में क्षेत्रवाद की समस्या को जन्म देने वाला प्रमुख कारक कौन सा है? तो इसका उत्तर होगा क्षेत्रीय संस्कृति को ही सर्वश्रेष्ठ मानना। फ्रेंड्स, यह थी जानकारी समाजशास्त्र के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के विषय में। आशा करती हूँ कि आपको मेरे द्वारा दी हुई यह जानकारी पसंद आई होगी। आप सभी को मेरे द्वारा दी हुई यह जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स के ज़रिए ज़रूर बताएं। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिल सके।